तेज बरसात के चलते मारवाड़ की नदियां उफान पर, ट्रैक्टर में बैठकर नदी पार कर रही छात्र छात्राएं, हर समय बना हुआ खतरा। पाली जिले के मारवाड़ जंक्शन में बीते आठ दिनों से लगातार बरसात का दौर जारी है। अरावली क्षेत्र में हो रही तेज और मूसलाधार बरसात के चलते क्षेत्र की सारी नदियां पूरे वेग के साथ लगातार एक महीने से प्रवाहित हो रही है। क्षेत्र की सुकड़ी, औवा नदी, देवली नदी, खिवाड़ा नदी, गोगी नदी सहित सभी नदियां पूरे वेग के साथ बह रही है। मारवाड़ जंक्शन के निकट हिंगोला खुर्द के निकट बहने वाली सुकड़ी नदी में तेज बहाव के चलते छात्र छात्राओं को रोजाना स्थानीय ग्रामवासियों द्वारा ट्रैक्टर में बैठकर नदी पार करवाई जा रही है और विद्यालय पहुंचाया जा रहा है। नदी के तेज बहाव के चलते हादसा होने का भी भय बना हुआ है। नदी में तेज बहाव पर हर समय खतरा बना हुआ है, फिर भी प्रशासन की नींद नहीं खुल रही। इस नदी पर पुल बनाने की मांग बीते कई वर्षों से की जा रही, लेकिन हर बार प्रशासन द्वारा अनदेखी की जा रही। सरकारी बदली, लेकिन इनके नदियों की तस्वीर और तकदीर नहीं बदली। जान जोखिम में डालकर छात्र छात्राएं मजबूरन ट्रैक्टर में बैठकर नदी पार कर विद्यालय जाने को मजबूर है। तो वहीं मौसम विभाग द्वारा अरावली क्षेत्र में आगामी 24 घंटे में और अति भारी बरसात की चेतावनी भी जारी की गई है।